दोस्तों इंटरनेट हम सभी चलाते हैं अपने फोन में और कई बार होता है कि हमारा नेटवर्क खराब रहता है जिसके बज़े सा हम इंटरनेट को यूज नहीं कर पाते हैं लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तरीका बताने वाला हूँ मतलब कि एक ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिसे अगर आप अपने फोन में अपलाई करते हो चाहे आप कोई भी सिम काड यूज करते हो एयर टेल हो आईडिया हो वोड़ा फोन हो य करोगे तो आपके इंटरनेट चलने वाली है तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना होगा आपको अपनी एपीएटिंग को चेंज करना होगा कई एपीएटिंग का चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन पर प्रेस करके ओल पे क्लिक कर लो ताकि जैसी कोई न्यू वीडियो अप्लेट करो सबसे पहले आपको नोडिफिकेशन मिल सके साथी साथ आपको यहाँ नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर हमें बताइएगा कि आपको यह वीडियो कैसा लगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको उसके लिए दूस्तों सबसे पहले जाना होगा अपने मोबाइल के सेटिंग में जो कि मैं यहाँ से चले जाता हूँ ठीक है सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको मिलेगा सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क आप में जरूरी नहीं कि यह चार नंबर पर यह कहीं पर भी हो सकता है तो आप इसे ढूंड लेना उसके बद सिम कार्ड में आपको चले जाना है अब यहाँ पे जियो आप देख रहे हो जियो 4G लिखा हुआ हम इस पे सिम्पली क्लिक करेंगे उसके बद यहाँ पे देख सकतो है एकसे पॉइंट नेम है तो इस पे हमें कर देना होगा क्लिक और यहाँ पे देख सकतो है छो कि यहाँ पे पहले सही जियो नए यहाँ पे M ABOUT अब हमेब अपना नया एपिण उसका करना है तो कैसे करएंगे यहाँ पे देख लो नीव एपिण नाम का का ओपसन नज़रा रहा होगा नीचे मैं आपको तो आपको simply कर देना होगा इस पर new APN पर click अब यहाँ पर मैं आपको screen recorder में बता देता हूँ कि आप कैसे set कर सकते हैं APN को तो दूस्तों हमें सबसे पहले काम जो करना है वो यह कि यहाँ पर इसका name set कर लेना है तो name पर हम click करेंगे और यहाँ पर ध्यान से आप देखना मैं क्या लिख रहा हूँ 8.8.4.4 space देना है उसके बद 5 लिखेंगे और फिर capital letter में G लिखेंगे आप फिर से देख लो 8.8.4.4 space देकर 5 और G इतना करके हमें कर देना है आसे उसके बद यहाँ पर यूजरनेम में भी हम सेम चीज लिखेंगे आप देख सकते हो 8.8.4.4 space देकर 5G यहाँ पर सेम प्रोसेस दोनों में होगा उसके बद सर्वर में हम जाएंगे सर्वर में आपको लिखना होगा www.google.com यहाँ पर देख सकते हो इसके बद इसे OK कर देना है उसके बद यहाँ पर MMSC को छोड़ दो MMS proxy, MMS port इन सभी को आपको छोड़ दो यहाँ पर MCC में आप जाओगे यहाँ पर 405 यहाँ पर लिखा हुआ अल्रेडी होगा तो आप इसे OK कर देना है देना होगा उसके बद यहाँ पर APN roaming protocol है आपको इस पर क्लिक करना है और इसमें भी आपको थाड़ वाले पर क्लिक कर देना है उसके बद थोड़ा सा नीचे जाओगे तो आपको बेरर का option मिलेगा बेरर पर क्लिक कर लो उसके बद यहाँ पर आपको दो option सिर्फ सेलेक्ट करना है यहाँ से एक होगा LTE जो कि आप देख सकते हैं LTE यहाँ पर हो गया और थोड़ा से नीचे जाओगे तो यहाँ पर मिलेगा आपको 1X RTT आपको इन दोनों को सेलेक्ट कर लेना और OK कर देना है तो दोस्तों यहाँ से हमारी सेटिंग होती है complete अब हम जाएंगे यहा कि आपको अपने फोन को रेस्टार्ट करना है उसके बद आप इसका फाइदा देखेंगे कि मतलब कितना बढ़िया यह काम कर रहा है मतलब इतनी तेजी से आपकी इंटरनेट चलेगी कि मैं आपको क्या बताऊं कैसा लगा आप नीचे कमेंड में मुझे जरूर बताएगा आप एक बड़ चेक कर लो उसके बाद नीचे कमेंड में हमें बताईएगा कि आपकी इंटरनेट की स्पीड जो है वो बढ़ी है कि नहीं बढ़ी है तो मिलते हैं दोस्तों बहुत ही जल एक और नए वीडियो साथ तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों थैंक यू सो मज